आज हम जानेंगे कि <clears throat> अग्नि सूक्त में क्या बताया गया क्या नहीं। देखो अग्नि सूक्त सभी का, देखो किसी का भी सूक्त का सार लिखने के लिए कैसे लिखते हैं, सूक्त का सार हम कैसे लिखेंगे, सारांश क्या होता है। देखो तो अधिकतर जो क्वेश्चन इसमें बनता है अग्नि सूक्त का सार लिखिए, अग्नि सूक्त में क्या बताया गया है महत्व को बताइए। तो देखो किसी का सार लिखने के लिए सबसे पहले उसकी भूमिका लिखे, नंबर तभी आपको मिलेंगे जब थोड़ी सी आप भूमिका लिखेंगे, उसके बाद सार शुरू करेंगे। तो चलिए देखते हैं आ, कैसे सार लिखते हैं, भूमिका क्या चीज। देखो एक, एक पेज की भूमिका है, उसके बाद से सार चालू हो जाएगा। तो एक पेज में ही आपको पता चल जाएगा कि सूक्त में क्या है। देखो अग्नि सूक्त अगर चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। देखो सूक्तों की संख्या की दृष्टि से इस इंद्र इसमें क्या बताया गया। देखो सबसे पहले क्या इसमें सूक्त के कितने मंत्र होते हैं, कौन से ऋषि होते हैं, ये सारी चीजें लिखनी पड़ती है। तो सारी चीजें मैंने लिखी हुई हैं। तो आप देखिए, देखो सूक्तों की संख्या की दृष्टि से इंद्र सूक्त का महत्व ऋग्वेद से सबसे अधिक प्राप्त होता है। देखो इस सूक्त का महत्व जो है ना इंद्र सूक्त से अधिक प्राप्त होता है। इसमें 250 सूक्त <clears throat> हैं। सूक्त इसमें जो जितने मंत्र हैं, देखो इस, इस सूक्त में 250 सूक्त हैं, यानी कि सूक्त यानी कि मंत्र 250 मंत्र। तत्कालीन दृष्टि से 200 सूक्तों में वर्णित होने पर अग्नि सर्वप्रथम है। देखो जो सबसे बड़ा सूक्त है वो कौन सा है, इंद्र। इंद्र में 250 सूक्त हैं और इस वाले सूक्त में कितने हैं, 200, यानी कि 250 सूक्त है। तत्कालीन 200 सूक्त में वर्णित यह अग्नि सर्वप्रथम है। तो हाँ, तो ये देख सकते हैं इसमें सर्वप्रथम कौन सा है, अग्नि है। तो संभवतः इसलिए संन्यास देवों में अग्नि बताया गया, अन्यान्य देवों को अग्नि बताया गया। सर्वप्रथम और सर्वव्यापक होने के साथ ही साथ अग्नि अग्रणी भी है। सर्वप्रथम है, है अग्नि का जन्म सब देवताओं से पूर्व बताया गया, अग्नि सबसे पहले जन्म लेती है ये बताया गया है। ऋग्वेद के सभी मंडलों को आदि ऋग्वेद के सभी मंडलों ऋग्वेद के अनुसार अग्नि आकाश सूर्य अग्नि आकाश अग्नि का संबंध बताया गया सभी से। और ऋग्वेद के अनुसार अग्नि आकाश सूर्य जल पाषाण वनस्पति औषधियां और अन्य मनुष्य से उत्पन्न होता है। अग्नि के देवता यजमान और पुरोहित भी कहा गया। अग्नि को देवता यजमान और पुरोहित भी कहा गया है। <clears throat> तो ये ध्यान रखना, अधिकतर कंपटीशन में पूछी है। आकाश के सर्वप्रथम उत्पन्न होती है, आकाश में सर्वप्रथम उत्पन्न होती है बताया गया। अग्नि की त्रिधातु भी कहा जाता है, वही अर्क है, अग्रज धर्म और हवि भी है। अग्नि को त्रिधातु भी कहा जाता है। अग्नि के तीन रूपों में उल्लेख है, पृथ्वी स्थानीय, पृथ्वी स्थानीय और अंतरिदास्थानीय और धूस्थानीय, यानी कि जो पृथ्वी पे है और बीच में और आकाश में भी है। अग्नि को जठराग्नि और अतिथि भी कहा गया है। अग्नि को ये ध्यान रखना कि जठराग्नि और अतिथि भी कहा गया है। इनके जन्म के विषय में यह विचित्र बात है कि स्वयं पिता है वह स्वयं ही पुत्र है। ये स्वयं पिता का पिता कहा गया, स्वयं ही पुत्र भी। ऐसा माना जाता है कि इंद्र ने दो पाषाणों के मध्य अग्नि को जन्म दिया। अग्नि की मुख्य क्रियाएँ वनों का भक्षण, अंधकार को ध्वस्त करना, देवताओं को यज्ञों का लाना और आहुति का हवन करना इत्यादि है। ये सारी चीजें इसमें हैं। इससे पहले जो हम लोग देख रहे थे वो थी भूमिका। अब अग्नि का सार सूक्त कि अग्नि में मेन चीजें क्या बताई गई है वो चीजें पढ़ते। देखो अग्नि सूक्त को 200 मंत्रों में वर्णित किया गया है। अग्नि सूक्त के सभी मंत्रों में अग्निदेव की उपासना की गई है। अग्निदेव की अग्नि सूक्त है तो अग्निदेव की उपासना की जा गई है। इसके ऋषि मधुछंदा और इनमें जो मंत्र है उसमें गायत्री छंद का प्रयोग किया गया। अग्नि को देवता, पुरोहित, सूर्य, जल, वनस्पति, औषधि और जठराग्नि के नाम से जाना जाता है। अग्नि सूक्त के मंत्रों में अग्नि की स्तुति अनेक तरह से की गई है। अग्नि को यज्ञ का दिव्य ऋत्विज कहा गया है जो आह्वान करता है, श्रेष्ठ धनदाता है और सबको शुभचिंतक है। अग्नि पहले वाले ऋषियों द्वारा स्तुति योग्य रहा है और नयो द्वारा भी वह देवों को यहाँ ले आए। प्राचीन जो अग्नि जो पुरोहित पुरोहित होते थे वो यज्ञ करते थे, इसलिए अग्नि को यहाँ ले। प्राचीन और नवीनतम दोनों प्रकार से क्रांतदर्शी प्रकाश रूप परमेश्वर को रहस्य समझते हैं। वे जानते हैं कि ईश्वर एक ही है और अतः उन दोनों को प्रकार प्रकार में स्त्रियों के विचारों में कोई मतभेद नहीं है। दोनों ने उसे दिव्यंगत को जाना है, अब दोनों ही उसकी स्तुति करते हैं। वस्तुतः ऋषि वह है जो मंत्र का दर्शन करके उसके रहस्य को जान ले। अतः प्राचीन और अभिनव होने से ऋषि इस रहस्य को जानता है और इसलिए वे इसकी स्तुति करते हैं, वे इसकी प्रार्थना करते हैं, इसलिए वह सब दिव्य शक्तियों को इस संसार के सुख समृद्धि के लिए उपस्थित करें। उपस्थित करें। संसार रूपी यज्ञ ईश्वर द्वारा प्रेरित उन शक्तियों द्वारा ही संचालित होता है। अग्नि यदि प्राण है तो ऋषियों को इंद्रिय इंद्रियाँ मानना ही सही है। इंद्रियों का मूल शक्ति को यहाँ देव कहा गया है। व्यापक अर्थ में यज्ञ कर्म करने वाले व्यक्ति को प्रकाशक परमेश्वर बढ़ने वाला धन प्रदान करें। हम जानते हैं कि दान पर भी उत्तरोत्तर बढ़ने वाला ज्ञान का विद्या का धन है। विद्या ये यश की प्राप्ति होती है, विद्या से ही यश की प्राप्ति होती है। परंतु यहाँ यह सब बात ध्यान देने योग्य है कि वैदिक ऋषि वैदिक समृद्धि के साथ साथ भौतिक समृद्धि को नहीं भूला है। वीर प्रजा का कामना से यह स्पष्ट है कि शब्दों में यह कहना चाहिए कि वास्तविक ज्ञान यही है जो संतुलित जीवन बनाने जिसने सभी समृद्ध प्राप्त हो। यदि स्थूल धर्म में यह धन की क्रिया किया जाए तो यह हम जानते हैं कि यश के लिए उसे दान के प्रेरणा यही दी गई है। धन के सभी भौतिक सुख की सामग्री प्राप्त की जा सकती है, अपना और संतान से स्वस्थ पुष्ट रह सकता है। प्रकाश रूप परमेश्वर और भौतिक अग्नि का प्राण का जो हिंसा रहित बजु संहिताएँ, बजु जन संहिताएँ, बजु जन खाएँ यज्ञ निरंतर सर्वत्र चलता रहता है। उसी यज्ञ के दान के नियम से जन्म देवी शक्तियां या भौतिक पदार्थ या इंद्रियां प्रेरित होती है। उन सबसे यज्ञ के सुचारू रूप से चलने के लिए अग्नि सब ओर से अपनी रक्षा करता है, क्योंकि वह सबका अधिष्ठाता है, सबका अधिष्ठाता है। तो देखो, क्रांत दर्शन में युक्त कर्मों वाला, पूर्वक कर्म करने वाला, ज्ञान पूर्वक कर्म करने वाला, सच्चा विविध कीर्ति वालों में श्रेष्ठ देव दानी दानी युक्त जो लोग होते हैं, अग्निदेव के साथ आए, यानी कि ये सभी उन्हीं के साथ उत्पन्न हुई। जब यहाँ पे लोग ये करने लगे तभी उत्पन्न हुई, क्योंकि अग्नि की आवश्यकता पड़ी। ईश्वर का सत्य स्वरूप यही है कि वह अन्य बंधुओं और मानवता के प्रति उपकार करने वालों को कल्याण करता है। जो यजमान यज्ञ से आहुति प्रदान करता है उसके प्रति अग्नि कल्याणकार होता है। वह कल्याणकारी एकमात्र परमेश्वर की शरण में यह बुद्धि विवेक यह जानकर कि वह एकमात्र कल्याणकारी ही सत्ता का है, विनम्र भाव से आते हैं, क्योंकि हमें जात हमें ज्ञात है कि वही अंधकार का एकमात्र दीपक है, वही अज्ञान से ज्ञान की ओर ले जाता है। दिन प्रतिदिन संभवतः प्रतिक्षण के उपल उपलक्षण है। हम प्रतिक्षण मन में ईश्वर का ध्यान करते हैं, जिससे कि इसकी सत्ता अनुभव हो और अनुचित कार्य न करे। ईश्वर हिंसा रहित हिंसा रहित यज्ञों का स्वामी है। उसी ने आदेश के नियंत्रण से संसार के सब परोपकार हितकर्म चलते हैं। वास्तव में सत्य का मार्ग पर चलते हुए उचित कार्य करने से उचित फल की प्राप्ति होती है। अग्नि भी कर्मकांड का मूलाधार होने के कारण यज्ञ का स्वामी है। वह सदा चलने वाले शाश्वत नियम यज्ञ संबंधित नियम का रक्षक है। तो अग्नि की सारी चीजें बताई गई हैं। और और क्या बताया गया इसमें कि देखो, इसी कारण वह दीप्ति युक्त अर्थात सर्वत्र प्रकाशित है, क्योंकि सबको पता प्रकाशित है। शाश्वत नियम के मानो उसका घर है, उसने अपने उसने रहता हुआ ही जन जन के हृदय में प्रचित होता है, जन जन के कथित होता है, जन जन में प्रथित होता है, उन्हीं मानो उनकी बुद्धि है। अग्नि भी ऋतु अर्थात यज्ञ का रक्षक है तथा दीप्ति युक्त है। ऋतु वह गति या कर्म है वह और वहां आहुतियों के द्वारा बुद्धि का प्राप्त होता है। ऋतु वह गति कर्म जिसमें मनुष्य कल्याण निहित है या मंत्र, इस मंत्र में प्रथम दो, इस मंत्र के प्रथम दो पादों का <clears throat> अन्वय राजतम को पृथक कर रहा है, भी किया जा सकता है। तदनुसार भाव होता है कि सारे संसार का शासक है, यह दीप्ति युक्त है, वह यज्ञों का रक्षक है तथा ऋतु का प्रकाशक है। वही प्रसिद्ध परमेश्वर हमारे पति पिता जैसे वो पिता पुत्र के निकट होता है, वह उनके कल्याण, कल्याणार्थ उसे निरंतर देखता रहता है। जिन वस्तु का आवश्यकता होती है वह वह सुलभ कराता है है जहाँ पुत्र प्रमाद करता रहता है वहाँ उसको रोकता है, समझता है और वह आवश्यकता पड़ने पर दंड भी देता है। उसी प्रकार परमेश्वर प्रकाशक परमेश्वर निकट से हमारे ध्यान रखे। भौतिक का यज्ञाग्नि को पक्ष में भी पिता का समान सान्निध्य की बात सार्थक है, क्योंकि जैसे पिता पालन पोषण करता है वैसे ही अग्नि विभिन्न औषधि वनस्पतियों को पकाकर हमारा कल्याण करते हैं। देखो ये सारी चीजें थी छोटी छोटी जो इसमें बताई गई हैं और बहुत अच्छी चीजें बताई गई हैं। तो आप इसके माध्यम से अगर लिखना चाहते हैं तो ये लिख सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट नोट्स हैं, अच्छे नंबर मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ तक पहुंचे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें छोटी छोटी है जो मैं लाता रहता हूँ, खुद भी तैयारी करता हूँ, आप भी तैयारी कीजिए। थी thank you, thank you so much, धन्यवाद।